चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपन दूसरे का दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। दूसरे के दूसरे क्वेश्चन में देखिए अपने को क्या दे रखा है कि पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी, ठीक है। तो अपन सोनू और नीरू की आयु पहले मान लेते हैं। तो अपन ने माना माना नूरी की आयु, नूरी की आयु कितनी है, ये अपन ने मान ली एक्स वर्ष है, ठीक है। कितने वर्ष है, एक्स वर्ष है, ठीक है। फिर अपन ने सोनू की आयु मान ली, माना सोनू की आयु ये अपने पास कितनी है, वाई वर्ष है, ठीक है। दोनों की आयु अपन ने मान ली। अब इसने देखो दो अलग अलग कंडीशन दी है। दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु के साथ क्या होता है, पाँच वर्ष पूर्व, दो कंडीशन यहाँ पे पहली कंडीशन है पाँच वर्ष पूर्व में ये ये सब कुछ होता है और दस वर्ष पश्चात ये होता है। तो दो केस बनेंगे इसके अंदर। तो प्रश्नानुसार अपने पास क्या हो जाएगा, प्रश्नानुसार केस फर्स्ट, केस फर्स्ट में देखो क्या बोला है, पाँच वर्ष पूर्व है, पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु, नूरी की आयु, तो पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु क्या होगी अपने पास, ये हो जाएगी अपने पास x माइनस पाँच। पाँच वर्ष पहले तो पाँच क्या घटाएंगे, पाँच क्या करेंगे इसमें से घटा देंगे, तो x माइनस पाँच वर्ष होगी, ठीक है। और पाँच वर्ष पूर्व सोनू की आयु, सोनू की आयु, तो पाँच वर्ष पूर्व सोनू की आयु क्या होगी, ये हो जाएगी अपने पास y माइनस पाँच, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा अपने पास केस फर्स्ट, ये प्रश्नानुसार यहाँ पे लिख दो, यहाँ पे लिखो अपने पास प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार अपने को क्या प्राप्त होगा यहाँ से, यहाँ से अपने पास आ जाएगा कि नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी है। सोनू की आयु की किससे क्या है, इसकी तीन गुनी है, तो नूरी की आयु तो है x माइनस पाँच और इसकी आयु है y माइनस पाँच, दोनों को बराबर करना है। तो क्या बोला है कि नूरी की आयु सोनू की आयु से तीन गुनी है, मतलब ये वाली तीन गुनी है इससे। तो बराबर करने के लिए अपन क्या करेंगे, सोनू छोटी है उम्र में तो इसको क्या करेंगे, तीन से गुणा करेंगे, तब दोनों ये जाके क्या होंगे, बराबर होंगे। तो यहाँ से अपने पास जो समीकरण निकल के आएगी वो क्या आएगी, x माइनस पाँच बराबर तीन वाई माइनस पंद्रह। इसको सरल करेंगे तो क्या आ जाएगा अपने पास, इसको अगर अपन सरल करेंगे तो यहाँ से अपने पास आ जाएगा x माइनस पाँच बराबर, आ, इसको एक तरफ ही ले आते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अपने पास हो जाएगा माइनस तीन वाई और प्लस का पंद्रह बराबर ज़ीरो। तो इसको सरल करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, एक्स माइनस तीन वाई और पंद्रह में से पाँच गए तो अपने पास कितने बचे, पंद्रह में से पाँच गए तो अपने पास बचे दस, तो प्लस का दस बराबर ज़ीरो। ये हो गई अपने पास समीकरण एक। अब देखो दूसरा केस है अपने पास, केस सेकंड, उसकी बात करें तो वो क्या है, दूसरी स्थिति है, उसके अंदर क्या है, दस वर्ष पश्चात का बोला हुआ है। देखो क्वेश्चन में क्या बोला है, दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दोगुनी हो जाएगी, ठीक है। सोनू की आयु से क्या हो जाएगी इस बार, दुगुनी हो जाएगी नूरी की आयु, ठीक है। दस वर्ष पश्चात दुगुनी होगी। तो केस सेकंड के अंदर अपने पास दस वर्ष पश्चात, दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु क्या होगी, दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु अपने पास हो जाएगी एक्स प्लस दस वर्ष, ठीक है। और दस वर्ष पश्चात सोनू की आयु क्या होगी, सोनू की आयु ये अपने पास होगी वाई प्लस दस, ठीक है। दोनों दस दस साल बढ़ जाएँगे तो प्रश्नानुसार अपने पास क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे अपने पास प्रश्नानुसार हो जाएगा, क्या होगा, दोनों दस दस वर्ष बढ़ गए हैं तो एक्स प्लस दस और वाई प्लस दस। बोला कि दस वर्ष पश्चात नूरी है वो दो गुनी ज़्यादा हो जाएगी, तो बराबर करने के लिए अपन क्या करेंगे, सोनू को दो से क्या कर देंगे, गुणा करें, सोनू की आयु है उसको दो से गुणा कर देंगे। तो यहाँ से अपने पास क्या आएगा, एक्स प्लस दस बराबर टू वाई प्लस बीस, ठीक है। यहाँ से इसको सरल करेंगे तो क्या आएगा, एक्स माइनस टू वाई, हाँ पहले एक सेम लिख देते हैं अपन, एक्स प्लस दस माइनस टू वाई और माइनस का बीस, ये वाला आ जाएगा अपने पास बराबर में जीरो। यहाँ से इसको सही ढंग से लिखेंगे तो एक्स माइनस टू वाई और दस में से बीस गए, माइनस के बीस ज़्यादा है तो माइनस का क्या बचेगा, दस बचेगा बराबर जीरो। ये हो गई अपने पास समीकरण दो। अब अपने को कौन सी विधि से करना है, इनको विलोपन विधि से करना है। क्वेश्चन में अगर दे रखा है तो अपने को विधि जो इन्होंने बोल रखी है वैसे ही लगानी है, नहीं दे रखा तो आप चाहे उस विधि से कर सकते हो। तो विलोपन विधि से करना है, ठीक है। तो विलोपन विधि से, तो विलोपन विधि से अपने पास क्या आ जाएगी समीकरण, एक समीकरण तो अपने पास क्या दे रखी है, देखो ये एक्स माइनस थ्री वाई, ये वाली x minus three y plus दस, ये वाली दी हुई है, तो ये वाली अपन लिख देते हैं x minus three y plus दस बराबर जीरो। ये आ गई एक तो समीकरण, और एक समीकरण क्या आ गई, एक समीकरण अपने पास आ गई x minus two y minus दस बराबर जीरो। ये हो गई अपने पास समीकरण दो, ठीक है। अब एक में से अपने को क्या करना है, दो घटाना पड़ेगा, क्योंकि देखो यहाँ पे गुणांक अलग है लेकिन यहाँ पे गुणांक सेम है, गुणांक सेम है तो किसी से गुणा करने की कोई ज़रूरत नहीं है अपने को। तो सिंपल अपने को क्या करना पड़ेगा, घटाने पर, ठीक है, एक माइनस दो से, ठीक है। तो एक में से दो घटाएँगे तो ये माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा और ये वाला प्लस का हो जाएगा। तो इससे ये वाला कट गया। तीन वाई तो है अपने पास माइनस का और ये है प्लस का, तो माइनस का क्या बचेगा, वाई बचेगा। फिर प्लस प्लस के हैं ये दोनों, तो ये हो जाएगा प्लस का बीस बराबर जीरो। तो माइनस वाई बराबर क्या आ गया, प्लस का बीस उधर जाएगा तो माइनस का बीस, माइनस से माइनस कट गया, तो माइनस से माइनस कटेगा तो वाई का मान क्या आ गया, वाई का मान अपने पास आ गया बीस। तो वाई किसकी आयु थी, वाई अपने पास आयु थी सोनू की, ठीक है। वाई किसकी आयु थी, सोनू की आयु मानी, तो सोनू की आयु कितनी आई है, बीस वर्ष आई है। अब अपने को किसकी आयु निकालनी है, नूरी की आयु निकालनी है। तो नूरी की आयु का मान या तो समीकरण एक में रख दो या दो में रख दो, ठीक है। आप चाहे उसके अंदर रख दो, वहाँ से अपने पास किसका मान आ जाएगा, नूरी की आयु आ जाएगी। तो समीकरण एक में y का मान रखने पर, y का मान रखने पर, तो y का मान रखेंगे तो क्या आएगा, देखिए समीकरण एक कहाँ पे है अपने पास, ये वाली थी समीकरण एक, क्या है, x minus three y plus दस बराबर जीरो। तो यहाँ पे y, जहाँ y का मान क्या लिखोगे, बीस, तो y का मान बीस लिखेंगे तो x minus तीन इंटू बीस प्लस दस बराबर जीरो। तो यहाँ से अपने पास मान क्या आ जाएगा, x minus का कितना आ गया साठ, ठीक है, और प्लस का दस बराबर जीरो। तो कितना आ गया, x minus पचास बराबर जीरो, साठ में से दस गए तो पचास बचे। फिर अपने पास पचास इधर माइनस का उस साइड में जाएगा तो प्लस का, तो प्लस का पचास वर्ष। तो ये अपने पास आ गई x की। तो अपन क्या बोलेंगे, अतः नूरी की आयु क्या है, अतः नूरी की आयु बराबर है अपने पास पचास वर्ष और सोनू की आयु, सोनू की आयु है वो है अपने पास कितनी, बीस वर्ष, ठीक है। तो ये अपने पास दोनों मान आ गए। ऐसे अपने को इस क्वेश्चन को करना है, विलोपन विधि लगानी है, ठीक है। दोनों अपने को पहले समीकरण निकालनी है, केस फर्स्ट और केस सेकंड, स्थिति एक और दो से, ठीक है। स्थिति एक और दो से अगर अपन स्थिति वो निकाल लेंगे समीकरण तो अपन इसको आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये वाला क्वेश्चन समझ में आया होगा, अगर नहीं आया तो एक बार फिर से रिपीट करके देखें, आराम से समझ में आ जाएगा। तीसरा क्वेश्चन पे आते हैं, देखिए अच्छा क्वेश्चन है तीसरा भी। दो अंकों की संख्याओं के अंकों का योग क्या है, नौ है। इस संख्या का नौ गुना संख्या के अंकों के पलटने से बनी संख्या का दुगुना है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखो ऐसी संख्या अगर अपने को मानने का बोले ना तो ये संख्या अपने पास क्या होती है, इकाई का अंक होता है और एक दहाई का अंक होता है। दो अंकों में यहीं तक होगा, इकाई और दहाई। तो ये संख्या अपने पास पहले मान लो कि इकाई का अंक क्या है, माना इकाई का अंक, माना इकाई का अंक है अपने पास x, ठीक है, और दहाई का अंक, दहाई का अंक ये अपने पास कितना है, वाई है, कितना है, वाई है, ये अपन ने मान लिया, ठीक है। तो यहाँ से संख्या क्या हो जाएगी, अतः संख्या संख्या होगी उसको अपन लिखते हैं इस तरीके से। ये संख्या को लिखने का तरीका होता है, छोटी क्लासों में आपने पढ़ा होगा। अतः संख्या अपने पास हो जाएगी दस वाई प्लस एक्स। कैसे होती है देखिए, जैसे आप तेईस मान रहे हो तो इसमें इकाई का अंक क्या है तीन और दहाई का अंक क्या है दो है। तो इसमें तुम आप ये वाला एक्स है और ये वाला क्या है वाई, इसके अंदर मान रखोगे तो ये तेईस ही आएगा। देखना एक्स की जगह तीन लिखोगे और वाई की जगह दो लिखोगे तो दस इंटू दो प्लस तीन, तो ये कितना आ गया तेईस आ गया। तो ऐसे अपन इकाई और दहाई की संख्या मानते हैं, उसको ऐसे ही मानना है अपने को, ये याद रखना है, ठीक है। तो ऐसे अपने को मान के फिर लिखना है। फिर बोलता है अंकों को पलटने पे, तो अंकों को पलटने पे संख्या क्या बनेगी, अंकों को पलटने पर बनी संख्या। इसमें बस यही इंपॉर्टेंट है इस वाले क्वेश्चन में, ठीक है। संख्या क्या माननी है अपने को, ये वाली, ठीक है। तो ये अपने पास क्या हो जाएगी, संख्या पलटेंगे मतलब इकाई का स्थान यहाँ पे हो जाएगा और दहाई का स्थान यहाँ पे हो जाएगा, तो ये संख्या हो जाएगी दस एक्स प्लस वाई हो जाएगी, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, इनके अंकों का योग। पहले के केस फर्स्ट में क्या दिया है, केस फर्स्ट प्रश्नानुसार क्या हो जाएगा, अंकों का योग। अंकों का योग मतलब इनका योग दोनों का, तो x plus Y करेंगे तो ये कितना आ रहा है, x plus Y करने पे ये आ रहा है अपने पास नौ, ठीक है। X plus Y करने पे क्या आ रहा है नौ। फिर ये तो हो गई अपने पास सिंपल पहली समीकरण, ठीक है। या इसको एक बार आप ढंग से लिखोगे, बराबर को इधर करके लिख लो तो क्या आ जाएगा, x plus Y minus नौ बराबर जीरो, ये हो गई अपने पास समीकरण एक, ठीक है। अब देखो दूसरे में क्या बोला है कि इस संख्या को नौ गुना, इस संख्या का नौ गुना संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का दुगुना है। मतलब ये वाली जो पहले वाली संख्या है, केस सेकंड में क्या है, केस सेकंड के अंदर क्या है अपने पास प्रश्नानुसार दो, दोनों संख्या है, एक तो है दस वाई प्लस एक्स और एक है अपने पास दस एक्स प्लस वाई, ये पलटने पे बनी संख्या है। तो बोला क्या है इसने, तो क्वेश्चन पे आओ, इस संख्या का नौ गुना मतलब जो संख्या मेन संख्या है, ये वाली संख्या है, इसको अगर नौ से गुना करें तो संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का दुगुना हो जाता है, तब ये वाली संख्या क्या हो जाती है, दुगुनी हो जाती है। तो इसके अंदर अपने को सीधा क्या करना है कि अगर मैं इस संख्या को नौ से गुणा करूँ ना, तो ये वाली संख्या जो पलटने पे जो संख्या बनी है ये इसकी दुगुनी हो जाती है, तब दोनों ये आपस में क्या होती है, बराबर होती है। यहाँ से इसको सरल करेंगे तो ये क्या आएगा, नब्बे वाई प्लस नौ एक्स बराबर बीस एक्स और प्लस का दो वाई। यहाँ से इसको सरल किया अपन ने तो क्या आ गया अपने पास, नौ एक्स माइनस, चलो उधर लेके चल, एक तरफ ले लो ना, एक्स वाले की तरफ ले लो, बीस एक्स, एक तो क्या इस साइड में बीस एक्स है, इसको इधर लिख सकता हूँ बीस एक्स, ये उधर जाएगा तो क्या बनेगा, माइनस का नौ एक्स, ठीक है। और फिर नब्बे वाई उधर जाएगा तो क्या बनेगा, नब्बे वाई अपने पास उस साइड में जाएगा तो ये अपने पास प्लस का टू वाई पहले से है, और नब्बे वाई उधर जाएगा तो माइनस का नब्बे वाई, और यहाँ पे बचेगा क्या, जीरो बचेगा, इस साइड में जीरो बच गया, ठीक है। तो यहाँ से अपने पास कितना बचा, बीस में से नौ गए तो अपने पास कितने बचे, ग्यारह एक्स, और नब्बे में से दो गए तो ये अपने पास कितने बच गए, प्लस का एट्टी एट, ठीक है, अट्ठासी माइनस का अट्ठासी, प्लस का नहीं माइनस का, माइनस का अट्ठासी वाई बराबर जीरो। इसको सरल करेंगे तो क्या आएगा, ग्यारह का भाग दोनों में जा रहा है, सरल करके इस समीकरण को लिखेंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स माइनस आठ वाई, एक्स ये ग्यारह से एक बार कटेगा और ये आठ बार कटेगा, तो एक्स माइनस क्या बचेगा, आठ वाई बच जाएगा अपने पास। तो यहाँ से अगर अपन लिखें इसको, एक मिनट है ना, सारी आ गई ये तो, चलिए यहाँ पे आ जाते हैं, गलत लाइन खींच दी अपन ने, ठीक है। तो यहाँ से अपने पास क्या आ जाएगा, ग्यारह का इसके अंदर अगर अपन भाग लगाएं तो अपने पास क्या आ जाएगा, एक्स, ये ग्यारह कितनी बार कटा, केवल एक बार कटा, यहाँ पे एक्स आया, माइनस ये अट्ठासी कितनी बार कटेगा, आठ बार, तो आठ वाई बराबर जीरो। तो ये अपने पास क्या आ गई समीकरण दो। फिर अपन इसको किससे करेंगे, विलोपन विधि से, विलोपन विधि से, ठीक है। तो विलोपन विधि से अगर इसको सरल करें अगर अपन, तो क्या आएगा अपने पास, x plus Y minus नौ बराबर क्या है, जीरो। ये तो है अपने पास समीकरण एक, और एक है अपने पास x minus आठ वाई, और कुछ भी नहीं है यहाँ पे, कुछ नहीं है तो क्या मान लो, जीरो मान लो, प्लस का जीरो बराबर जीरो। ये अपने पास क्या है, समीकरण दो है। अचर पद कुछ नहीं है तो अपन जीरो मान सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से इस अगर अपन सरल करें तो देखो ये वाले तो गुणांक अलग अलग है, इसके गुणांक सेम है, तो इनको काट देंगे अपन, तो समीकरण इन दोनों में से क्या करेंगे? एक माइनस दो से। तो एक में से दो घटाएँगे तो अपने पास क्या आएगा? ये माइनस का हो जाएगा, ये वाला प्लस का और ये वाला माइनस का। तो इससे ये कट गया। आठ वाई और वाई जुड़ेंगे तो ये अपने पास क्या हो जाएँगे? नौ वाई। और माइनस का नौ है तो केवल क्या बचेगा? ज़ीरो जोड़ेंगे तो माइनस नौ ही आएगा, माइनस नौ बराबर ज़ीरो। तो नौ वाई बराबर क्या हो गया? नौ। तो यहाँ से वाई बराबर क्या हो जाएगा? नौ बट्टा नौ। नौ से नौ कितनी बार कटेगा? कटेगा एक बार। तो वाई बराबर आ गया एक। वाई का मान अपने पास कितना प्राप्त हुआ है? एक प्राप्त हुआ है। अब वाई का मान किसमें रख दो? समीकरण दो में रख दो। समीकरण दो आसान है है ना? तो y का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखेंगे तो क्या आ जाएगा? X minus आठ वाई बराबर ज़ीरो। तो x minus आठ इंटू वाई का मान क्या है? एक बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से x का मान कितना आ जाएगा अपने पास? X का मान अपने पास आ जाएगा x आठ है, इधर आठ बचा है माइनस का, तो उधर जाएगा तो प्लस का, ठीक है। तो अपने पास ऐसे ही लाइन खींच लेते हैं भाई, सही रहेगी ये। X बराबर क्या आ जाएगा? आठ। तो ये अपने पास आ गया x का मान। तो अपने को पूछा क्या है इस क्वेश्चन में? तो वह संख्या बताओ। तो संख्या क्या थी अपने पास? ये वाली थी, है ना। तो अपन बोलेंगे अतः संख्या, संख्या क्या हो जाएगी? टेन वाई प्लस एक्स थी, ठीक है। ये भी याद रखना, उल्टी वाली संख्या मत लिख देना वरना मान गलत आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से टेन वाई प्लस एक्स मानी थी, जो ओरिजिनल संख्या थी वो पलटने के बाद तो टेन एक्स प्लस वाई थी और ओरिजिनल ये वाली थी। तो दस गुणा वाई का मान कितना था? एक आया था, प्लस एक्स का मान कितना आया है? आठ आया है। तो यहाँ से इसको गुणा करेंगे तो कितना हो गया? दस इंटू एक दस प्लस आठ, दस और आठ कितने हो गए? अट्ठारह। तो अपने पास क्या हो जाएगी? अतः वह संख्या, अतः संख्या अट्ठारह होगी। तो ये अपने पास क्या हो गया? इसका आंसर हो गया, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि ये दोनों क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और दोस्तों के साथ बहुत सारा शेयर करना है इसको, और चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। धन्यवाद।